नेक्स्ट है हमारी परकिन रिएक्शन, जिसमें बेंजल्डिहाइड लिया है C six H five C H O और साथ में एसिटिक एनहाइड्राइड लिया है। Sodium acetate C H three C double O N और एक सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं इसको तो C six H five C H double bond C H C double O H, cinnamic acid plus C H three C double O H, acetic acid plus water H two O, ये प्रोडक्ट बनते हैं इसमें। बेंजल्डिहाइड को एसिटिक एनहाइड्राइड से क्रिया कराते हैं, 180 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर गर्म करते हैं तो सिनेमिक एसिड और एसिटिक अम्ल बनते हैं। बेंजोइन संघनन, तो इसमें बेंजल्डिहाइड लिया है C six H five C H O, दो अणु इसके लिए हैं और जिनका परस्पर संघनन होता है, कंडेंसेशन होता है पोटेशियम साइनाइड की उपस्थिति में, तो इससे बनता है C six H five C H O H C O C six H five, C six H five C H O H C O C six H five, यानी दोनों अणु आपस में जुड़ जाते हैं, इसी को बोलते हैं हम बेंजोइन, हाइड्रोक्सी कीटोन, एक और नाम है इसका हाइड्रोक्सी कीटोन। नोविनोजल रिएक्शन, एसिटल्डिहाइड लिया है अपन ने, कोई एल्डिहाइड या कीटोन ले सकते हैं, यहाँ हमने एसिटल्डिहाइड लिया C H three C H O और साथ में लिया है di ethyl malonate, di ethyl malonate H two C bracket में C double O C two H five whole twice, इसको मेलोनिक एस्टर भी बोलते हैं और नाम है इसका डाई एथिल मेलोनेट। तो जल की उपस्थिति में ये मध्यवर्ती यौगिक बनाएगा C H three C H double bond C bracket में C double O H whole twice, गर्म करेंगे इसको, इसमें से कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगी और ये बना लेगा क्रोटोनिक अम्ल C H three C H double bond C H C double O H, crotonic अम्ल। ये थी नोविनोजल अभिक्रिया।
अब ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है एल्डोल कंडेंसेशन, एल्डोल संघनन, यानी एल्डिहाइड और एल्कोहल दोनों मिला दें तो एल्डोल कहते हैं इसको। अल्फा हाइड्रोजन इनमें होना चाहिए, अल्फा हाइड्रोजन जिनमें होता है उन्हीं कार्बनिक यौगिकों में ये क्रिया होती है और क्षार की उपस्थिति में क्रिया होती है। तो एसिटल्डिहाइड के दो मॉलिक्यूल लिए क्षार की उपस्थिति में, ये बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड बना लेते हैं, C H two C H O H, C H two C H O. अगर यही अपन कीटोन में देखें तो एसीटोन लिया है, C H three C O C H three, दो मॉलिक्यूल लिए हैं, C H three C O C H three, dilute H C L की उपस्थिति है, तो ये बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन बन जाएगा इसमें। ये था aldol condensation. C H three C H three O H C O H C H two C O C H three, beta hydroxy ketone. Cannizzaro अभिक्रिया, अगर अल्फा हाइड्रोजन नहीं पाए जाते हैं तो केनिजारो अभिक्रिया, अल्फा हाइड्रोजन पाए जाएं तो एल्डोल कंडेंसेशन और नहीं पाए जाएं तो केनिजारो रिएक्शन। इसमें क्या लिया है, फॉर्मल्डिहाइड लिया है, दो अणु, एच सी एच ओ है ये, H C H O, H C H O, इस तरह से भी लिखते हैं इनको। सांद्र एन ए ओ एच की उपस्थिति है और ये अगर अपन बेंजल्डिहाइड से कराएं क्रिया सांद्र एन ए ओ एच की उपस्थिति में तो सोडियम फिनेट बनेगा, C six H five C double O N A, Cannizzaro अभिक्रिया। नेक्स्ट है रोजनमुंड रिएक्शन, रोजनमुंड अभिक्रिया, R C O C L, R की जगह हम सी एच थ्री रख दें तो C H three C O C L यानी एसिटाइल क्लोराइड, are लगाओ तो हम बोलेंगे अल्काइल क्लोराइड। उत्प्रेरक इसमें पैलेडियम या B A S O four barium sulphate. Aldehyde बनेंगे इसमें R C H O plus H C L.
Mannich reaction C six H five C O C H three ketone है ये भी एक प्रकार का। और साथ में है फार्मल्डिहाइड और amine, secondary amine C H three whole twice N H. तो ये क्या बनेगा? बीटा अमीनो कार्बोनिल यौगिक, जिसको बोलते हैं मानिस क्षारक या मानिस बेस। सूत्र क्या है इसका? C six H five C double bond O C H two C H two N C H three whole twice, beta amino carbonyl यौगिक, जिसको बोलते हैं मानिस क्षारक। ये बिफोर लास्ट ईयर आ गई थी ये रिएक्शन, पहले कभी आती नहीं थी, इसलिए हमने लिखा है। हेल होल हार्ड जेंस की रिएक्शन। एसिटिक अम्ल की क्रिया करानी है क्लोरीन से, लाल फास्फोरस की उपस्थिति में। ये क्लोरो एसिटिक अम्ल बन जाएगा इसमें, C L C H two C double H और एच सी एल। एसिटिक अम्ल की क्लोरीन से क्रिया कराते हैं लाल फास्फोरस की उपस्थिति में, तो क्लोरो एसिटिक अम्ल बनता है। हेल होल हार्ड जेंस की रिएक्शन। इटार्ड अभिक्रिया में टालुइन लेंगे, C six H five C H three, methyl benzene भी कहते हैं इसको, और C R O two C L two chromyl chloride लेंगे और पार्शियल ऑक्सीडेशन यानी पार्श्ववर्ती ऑक्सीकरण करेंगे इसका, तो बनता है ये क्रोमियम कॉम्प्लेक्स। बेंजीन के ऊपर सी एच और ब्रैकेट में O C R O H C L two chromium complex, जिसका जल अपघटन करते हैं तो बेंजल्डिहाइड बनता है, C six H five C H O. ये थी इटार्ड रिएक्शन। और रिफॉर्मेट्स की रिएक्शन, टू ब्यूटेनॉन लेना है इसमें, C H three C H two C C H three double one O, two butanone, और साथ में alpha bromo ethyl acetate B R C H two C double O C two H five, zinc ether और वाटर की उपस्थिति।
तो इसमें बन जाएगा ये ethyl two three di methyl three hydroxy pentanate, ethyl two three di methyl three hydroxy pentanate. सूत्र क्या है? C H three C H two C C H three O H C H C H three, H है ये C H C H three C double O C two H five, C H C H three C double O C two H five, ethyl two three di methyl three hydroxy pentanate. इन सभी अभिक्रियाओं को एक एक बार आप वापस केवल दिखा देते हैं ट्वेंटी वन से। ये तो थी हमारी परकिन रिएक्शन, ये हो गई बेंजोइन संघनन, ये नोविनोजल अभिक्रिया, ये एल्डोल कंडेंसेशन। इसके बाद ये केनिजारो अभिक्रिया, ये रोजनमुंड रिएक्शन, मानिश रिएक्शन जिसमें मानिश क्षार बनता है, हेल होल हार्ड जेंस्की रिएक्शन, एसिटिक अम्ल से क्लोरोएसिटिक अम्ल बनता है। इटार्ड रिएक्शन, टालुइन से बेंजल्डिहाइड का निर्माण, रिफॉर्मेट्स की रिएक्शन, टू में ब्यूटेनॉन से और अल्फा ब्रोमो एथिल एसीटेट की क्रिया से ethyl two three dimethyl three hydroxy pentano pentanate बनता है। और पिछले वीडियो वाली भी हम एक बार और बता देते हैं ताकि आपको बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो ये तो अपन को क्या याद करना पड़ेगा, ये कुछ इनके चिन्ह कि ऐसा लगा हो तो क्या है वो। ये वुर्ट्ज अभिक्रिया, हेलो अल्केन और हेलो अरीन की क्रियाएं हैं ये। अरीन लें तो फिनोल, ये फिटिंग, हेलो अरीन से में क्रिया कराएं तो वो फिटिंग अभिक्रिया, और एक एक अणु दोनों का ले लें तो वुर्ट्ज फिटिंग अभिक्रिया।
फिर सोडियम की जगह हम कॉपर ले लें तो उलमान अभिक्रिया। क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बनाए तो डाउ प्रोसेस, डाउ प्रक्रिया। फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया ये हेलो अरीन के लिए, ये फिनॉल के लिए आर्थोक्रिसोल और पैराक्रिसोल फिनॉल से कैसे बनाएंगे, इस तरह का भी प्रश्न आ जाए। तो सामान्य फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया के नाम से पूछे तो ये बेंजीन और मिथाइल क्लोराइड की क्रिया कराएंगे तो टालुइन बन जाएगा। फिर ये है विलियमसन संश्लेषण, ये फिंकलस्टीन अभिक्रिया जिसमें हेलोजन का केवल प्रतिस्थापन हुआ है। Hofmann bromide reaction, primary amide से प्राइमरी अमीन बना है। कार्बिल अमीन अभिक्रिया, इसमें प्राथमिक अमीन एल्किल आइसोसाइनाइड बना लेता है। फिर ये मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया, प्राथमिक अमीन की पहचान हेतु, जिसमें अल्किल आइसोथायोसाइनाइड बनता है, जिसमें सरसों के तेल जैसी गंध आती है। डाई एजोटीकरण में जो एनिलीन है वो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड में परिवर्तित होता है। शाटन बोमन रिएक्शन, एनिलीन और बेंजोइल क्लोराइड की क्रिया से एन फिनाइल बेंजामाइड बनता है। ये सैंडमेयर अभिक्रिया जिसमें एनिलीन से क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन दोनों बना सकते हैं। एच सी एल लेंगे तो क्लोरोबेंजीन और एच बी आर लेंगे तो ब्रोमोबेंजीन। ये रीमर टीमन अभिक्रिया जिसमें फिनॉल सेलिसिल एल्डिहाइड में परिवर्तित होता है। कोल्बे अभिक्रिया, सोडियम फिनेट सेलिसिलिक अम्ल बनाता है। गाटरमैन अभिक्रिया, बेंजीन से बेंजल्डिहाइड बनता है। और ये बीसवीं क्लीमेंसन अपचयन, जिसमें एल्डिहाइड या कीटोन गर्म करने पर हाइड्रोकार्बन बनाता है। तो ये थी कुल तीस अभिक्रियाएं, जिनमें से पांच परीक्षा में पांच अंकों में पूछी जाती है। धन्यवाद। Thanks for watching.